हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप सभी? I hope आप सभी अच्छे होंगे। आज हम Reasoning के कुछ क्वेश्चंस यहाँ पे करने वाले हैं। आगे बढ़ने से पहले कुछ बातें मैं आपको बता देता हूँ। जो अभी ये क्लास आएंगी इसमें हम जो क्वेश्चंस करेंगे लेटेस्ट क्वेश्चन करेंगे। जैसे अभी जो अभी एग्ज़ाम हुए हैं उसके क्वेश्चंस यहाँ पे हम करेंगे। जो अच्छे क्वेश्चंस अगर मुझे मिले वो क्वेश्चन मैं यहाँ पे करवाऊंगा। जैसे कभी 15 क्वेश्चन, कभी 20, कभी 25, यानी कि जितने भी क्वेश्चन होंगे इस तरीके से ये क्वेश्चन आएंगे। और इनका आपको जैसे क्लास 1 लिखा है इसी तरीके से क्लास 1, क्लास 2 ये आएगा। जो भी पेड वाले बच्चे हैं उन्हें भी ये वीडियो देखनी है, क्योंकि कुछ वीडियो आपकी यहाँ आएंगी और कुछ आपके एप्लीकेशन पे भी आ जाएंगी। यानी कि क्लास की तो सारी वीडियो आएंगी आएंगी, जो लेटेस्ट क्वेश्चन है वो आपको एप्लीकेशन पर भी मिल जाएगा एक अलग फोल्डर नेम से। तो कुछ वीडियो आपकी वहाँ भी आएंगी और उन्हें ये वीडियो भी देखनी है। इसमें भी आपको अच्छे क्वेश्चंस मिलेंगे जो आपके आने वाले एग्जाम के लिए इंपॉर्टेंट हैं। जैसे आपको पता है CGL आने वाला है और CHSL mains, Steno, MTS, जो भी SSC के एग्जाम आते हैं सभी के लिए इंपॉर्टेंट है। तो आपको करना क्या है, खुद से क्वेश्चन को ट्राई करना है पहले। अगर आप खुद से करेंगे तो खुद से आप लॉजिक सोच पाएंगे, आपको ज़्यादा फ़ायदा होगा। तो जो भी क्वेश्चन आपको मिलता है पहले एक बार खुद से ट्राई ज़रूर करें। तो शुरू करते हैं पहले क्वेश्चन से। पहला क्वेश्चन है आपका सेट एनालॉजी का क्वेश्चन है। आप सभी को पता है इसमें क्या करना है। फिर से बता दूं आपको, इसमें लिखा हुआ है आपको यहाँ पे select the set in which the numbers are related in the same way as are the numbers of the following set. आपको यहाँ पे वो सेट यहाँ पे ढूंढना है जिसमें आपका सेम पैटर्न फॉलो कर रहा है जो आपका यहाँ कर रहा है, वही आपको ऑप्शन से ढूंढना है। और जो नोट पे लिखा हुआ है, नोट पे यही लिखा हुआ है, जो भी आप ऑपरेशन परफॉर्म करेंगे वो होल नंबर पे करेंगे, यानी कि नंबर को ब्रेक नहीं करना है, जैसे यहाँ पे आपको एग्जाम्पल में दिया गया है। तो ये बात आपको सभी को समझ में आ गई। तो आप सभी ने खुद से ट्राई कर लिया होगा, ईमानदारी से खुद से ज़रूर ट्राई करना, आपको ही फ़ायदा होगा। तो अब हम यहाँ पे देखते हैं कि पैटर्न क्या है। आप देखोगे 9 1 19 है, 5 2 14 है। मैंने आपको बताया कि बड़े नंबर पर जाने की कोशिश करो। अब जाओगे कैसे, जो नंबर आपको दिए हैं उन्हीं से आपको सोचना है, उसी में आपको पैटर्न लगाना है। हो सकता है स्क्वायर हो सकता है, यहाँ पे क्यूब से रिलेटेड पैटर्न हो सकता है, यहाँ पे एडिशन हो सकता है, सब्ट्रैक्ट करके यहाँ पे आप जा सकते हो, मल्टीप्लाई करके आप जा सकते हो, ये आपको देखना है। अब आप यहाँ पे देखोगे, जैसे मैं यहाँ से 9 1 से 19 में जाने की कोशिश करता हूँ। मैं एक तो ये बोल सकता हूँ, कुछ भी पैटर्न हो सकता है यहाँ पे। मैं ये भी बोल सकता हूँ कि अगर मैं 9 और 1 को ऐड करूँ तो मेरे पास कितना आएगा, 10 आएगा। और 10 का मैं डबल कर दूं तो 20, 20 में से 1 माइनस करूं तो मतलब ये नंबर, तो मुझे क्या मिलेगा, 19, ऐसे बोल सकता हूं। तो आप यहाँ पे देख, यहाँ पे देख के करो, 5 प्लस 2 7 करोगे, 7 का आप डबल करोगे तो 14 हो जाएगा, तो माइनस करने की तो यहाँ पे बात ही नहीं आई, तो ये पैटर्न नहीं होगा। तो ऐसे आप नहीं सोच सकते। फिर आपको यहाँ पे मल्टीप्लाई करके सोचना है। आप ये भी सोच सकते हो कि अब मल्टीप्लाई, जैसे मुझे 19 जाना है, मैं ये भी तो बोल सकता हूँ अगर मैं 9 को मल्टीप्लाई करूँ किससे, 2 से, मुझे क्या मिल गया, 18 मिल गया। और इसमें मैं सेकंड नंबर ऐड कर दूं तो मुझे क्या मिल जाएगा, 19 मिल जाएगा, ये भी मैं बोल सकता हूं। अब सेम मैं सेकंड वाले में सोचता हूं, मैं यहाँ पे पाँच को दो से मल्टीप्लाई करूँगा दस आएगा, और इसमें मैं सेकंड नंबर ऐड करता हूँ तो मुझे क्या चौदह मिलेगा? नहीं मिलेगा, मुझे बारह मिल रहा है। तो और क्या हो सकता है कि मुझे चौदह मिले? अब आप यहाँ पे देखोगे स्क्वायर, अगर आप इस सेकेंड नंबर का यहाँ पे स्क्वायर करते हो तो आपको उन्नीस मिलता है। यहाँ पर भी आप सेकेंड नंबर का स्क्वायर करते हो, जैसे दो का आपने स्क्वायर किया आपको चार मिला, दस प्लस चार क्या हो गया, चौदह हो गया। अब पैटर्न क्या बन गया? पैटर्न ये है, अगर ये ए है, ये बी है, ये सी है, आपने क्या किया, टू ए किया, यानी कि पहले वाले नंबर को मल्टीप्लाई किया टू से, टू ए प्लस सेकेंड वाले नंबर का स्क्वायर ऐड किया तो आपको क्या मिल गया, सी मिल गया। ये यहाँ पे पैटर्न हो गया, जनरल पैटर्न। अब यही पैटर्न आपको ऑप्शन में लगाना है। अगर आप देखो तीन दूनी छः, छः में पाँच का स्क्वायर पच्चीस ऐड करेंगे नहीं मिलेगा। यहाँ आप देखोगे तीन दूनी छः, इस वाले में आपको मिल जाएगा। इस पैटर्न से आप देखोगे पहले वाले नंबर को दो से मल्टीप्लाई करना है, सेकेंड नंबर का स्क्वायर ऐड करना है, तो आप देखोगे कितना आएगा, यहाँ पे तीन दूनी छः प्लस सेकेंड नंबर का स्क्वायर चार, तो दस मिल जाएगा। तो आपका राइट आंसर क्या हो जाएगा, सेकेंड ऑप्शन हो जाएगा। आप सभी को समझ में आया होगा कैसे हमें क्वेश्चन को करना है, कैसे हमें पैटर्न निकालना है। ये आपको नंबर देख के समझ में आएगा। और जो भी आपको मल्टीप्लाई करना है, अब कहीं पर हम मल्टीप्लाई कर रहे हैं, कहीं पर हो सकता है हम डिवाइड करके भी थर्ड नंबर पे जा सकते हैं, यहाँ पे एक का स्क्वायर कर रहे हैं, कहीं पर हम क्यूब करके भी जा सकते हैं, या यहाँ पे कोई फिक्स नंबर भी हो सकता है। ठीक है, तो ऐसे ही आप यहाँ पे इसे कर सकते हो। आप दूसरे वाले को भी करोगे ये भी नहीं आएगा, और यहाँ भी आप करोगे चार दूनी आठ, सात का स्क्वायर आपका उनपचास, ये भी नहीं आएगा। तो आपका राइट आंसर क्या है, सेकंड ऑप्शन है। तो इस पैटर्न को ध्यान में भी रखना, जैसे कोई अच्छा क्वेश्चन आपको लगता है उसे आपको ध्यान में रखना चाहिए। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका कोडिंग डिकोडिंग का। अब यहाँ पे आप देखोगे in a certain code language paint is written as, ये आपको दिया गया, ऐसे ही ब्रश को ये लिखा गया, आपको बताना है हाउस को क्या लिखा जाएगा। तो आप देखोगे अगर मैं यहाँ पे P A I N T इसे लिखता हूँ, पहले आप खुद से ज़रूर सॉल्व करना, और यहाँ पे B R U S H ये मैंने लिखा। दूसरा जो है आपका O D Y T N को लिखा हुआ है आपका यहाँ पे, sorry P A I N T को ओ डी वाई ये लिखा हुआ है, इसे लिखा हुआ है यहाँ पे O D Y T N. जब तक मैं इस क्वेश्चन को लिख रहा हूँ तब तक आप खुद से ज़रूर एक बार ट्राई करना। ब्रश को लिखा गया है सी एम एम ओ जेड। अब होता क्या है, हम पैटर्न कैसे देखते हैं, हम, हम यहाँ पे इनकी पोजीशन, पहला वाला जो यहाँ पे आपका लेटर है इस पहले वाले लेटर से देखते हैं इनके बीच में गैप। जैसे सोलह है तो सोलह से एक कम किया ओ आ गया, यानी कि पी से एक माइनस करते हैं इनकी पोजीशन, सोलह से एक कम किया तो ओ मिल गया। तुरंत आपको यहाँ भी देखना है क्या यहाँ ऐसा हो रहा है, दो बी से आप एक कम करके यहाँ पे सी मिल रहा है, नहीं यहाँ पे ऐसा नहीं है, तो इसका मतलब ये पैटर्न नहीं है। फिर आप क्रॉस में देख सकते हो, जैसे मैं यहाँ पे क्रॉस में देखूंगा पी से एन, सोलह से दो कम किया क्रॉस में, क्रॉस पैटर्न मुझे यहाँ पे चौदह मिला, और क्या यहाँ पे ऐसा मिल रहा है? नहीं मिल रहा है, तो इसका मतलब ये पैटर्न भी नहीं है। फिर मैं यहाँ पे ये भी सोच सकता हूँ कि हो सकता है इन दोनों का ये क्रॉस पैटर्न हो, जैसा कि बताया गया है। अब पी से डी गया तो मैं, मुझे देखना है चौदह माइनस कर रहा हूँ, क्या बी से चौदह माइनस करने में एम मिलेगा? नहीं, ये भी नहीं मिल रहा है। तो इस तरीके से आपको पैटर्न ढूंढना है। फिर ये पैटर्न नहीं मिला, फिर आपको कुछ और सोचना है, और क्या हो सकता है, फिर अपोजिट से रिलेटेड भी पैटर्न होता है, वो हम यहाँ पर देखेंगे, और इस पैटर्न को आपको ध्यान में भी रखना है। फिर हम अपोजिट से रिलेटेड यहाँ पे पैटर्न देखते हैं। जैसे आप देखोगे यहाँ पे जो पैटर्न है वो मैं आपको यहाँ पे बताऊंगा, और इसे पूरा देख लेना, दूसरा भी अभी इसमें आपको पता चलेगा। जैसे आप देखोगे इसे क्या लिखा गया है, O D Y T N. अब देखो पी का अपोजिट क्या होता है, पी का अपोजिट होता है के, ये आपको याद होना चाहिए। तो आप देखोगे के से ओ प्लस चार किया, समझ में आया। फिर उसके बाद ए का अपोजिट क्या होता है, जेड होता है, इससे प्लस चार किया तो मुझे क्या मिला, डी मिला। ऐसी आई का अपोजिट क्या होता है, आर होता है, ये आपको याद होना चाहिए, इंडियन Railway करके मैंने बताया। तो आर में मैंने कितना ऐड किया, आप कहोगे अट्ठारह प्लस सात पच्चीस, पोजीशन याद होनी चाहिए। और फिर आप देखोगे एन का अपोजिट क्या होता है, एम, एम में मैंने सात ऐड किया तो मुझे क्या मिला, टी मिला, यानी कि बीस। फिर टी का अपोजिट क्या होता है, जी, गिफ्ट टेक करके आप याद कर सकते हो। तो यहाँ पे जी आया, जी में अगर आप सात ऐड करोगे तो आपको क्या मिल गया, एन मिल गया। पैटर्न समझ में क्या आया, इनका अपोजिट में शुरुआत के दो जो आपके यहाँ पे लेटर है इसमें प्लस फोर कर रहे हैं, बाद में हम प्लस सेवन कर रहे हैं। तो सेम पैटर्न हम यहाँ पे करते हैं। आप देखोगे इससे मैं एक बार यहाँ पे रफ कर लेता हूँ। अब आप देखोगे बी का अपोजिट, बी का अपोजिट क्या होता है, वाई होता है। वाई में हम यहाँ पे प्लस चार ऐड करेंगे तो हमें क्या मिलेगा, आप देखोगे पच्चीस, पच्चीस के बाद छब्बीस, फिर शुरुआत के तीन, सी मिल जाएगा, जो कि आप यहाँ पे देख सकते हो। इसे मैं यहाँ पे लिख देता हूँ C M M O Z. आगे भी आप देखोगे आर का अपोजिट करोगे आई आएगा, आई में चार ऐड करोगे एम मिलेगा। यू का अपोजिट आपको यहाँ पे एफ मिलेगा, एफ में सात ऐड करोगे तो आपको एम मिलेगा। एस का अपोजिट एच, एच में आप सात ऐड करोगे तो आपको ओ मिल गया, और एच का अपोजिट यहाँ पे एस आ जाएगा, एस में सात ऐड किया तो हमें क्या मिल गया, जेड मिल गया। पैटर्न समझ में आ गया। अब इसी पैटर्न से हम हाउस को कर लेते हैं। आप देखोगे house H O U S E, ठीक है। ये आपको जब अभी मैं आपको बताता हूँ, पहले इसे हम सॉल्व कर लेते हैं। यहाँ पे आप देखोगे एच का अपोजिट, एच का अपोजिट क्या होता है, एस होता है। एस में प्लस चार करेंगे तो आपको क्या मिलेगा, तेईस, यानी कि डब्लू मिलेगा। तो आपके ये दो ऑप्शन तो एलिमिनेट हो गए। जैसे आपने यहाँ पैटर्न ढूंढ लिया ना, फिर आपको पूरा सॉल्व नहीं करना है, सीधे देखना है। ओ का अपोजिट क्या होता है, ओ का अपोजिट यहाँ पे एल होता है। एल में हम चार ऐड करेंगे तो हमें क्या मिलेगा, पी मिलेगा, यानी कि सोलह। तो आप देखोगे डब्लू पी सेकेंड ऑप्शन है, ये इसका राइट आंसर हो जाएगा। ये बात आपको सभी को समझ में आई होगी, हमने कैसे इस क्वेश्चन को किया, क्या पैटर्न है। आगे आप सॉल्व कर लेना क्योंकि पैटर्न आप यहाँ पे समझ चुके हैं। अब मैं आपको एक बात और बताऊंगा, यहाँ पे एक पैटर्न तो ये है, दूसरा आप यहाँ पे ध्यान में रखोगे वो भी आपको ध्यान में रखना है।
जैसे अभी तो मैंने अपोजिट करके आपको बताया है, सिंपल आप ये भी देख सकते हो, जो कि बहुत सिंपल है। ये मैं इसलिए बता रहा हूँ ताकि आपको ये भी समझ में आए। आप देखोगे इनकी पोजीशन क्या है, ये आपको ध्यान में रखना। अब देखो इस पैटर्न को आपको नोट करना है, आपके माइंड में रहेगा तो तभी आप वहाँ पे लगा पाओगे इसे। आप देखोगे इसकी पोजीशन 16 है, इसकी पोजीशन 1 है, ये आपकी 9 है, ये 14 और ये आपकी 20। ठीक है, दूसरा हम यहाँ पे देख लेते हैं, इसे मैं थोड़ा सा और ऊपर लिख लेता हूँ, O D Y T N। इसकी पोजीशन आप देखोगे 15 है, इसकी आपकी 4 है, इसकी आपकी यहाँ पे 25 है और इसकी यहाँ पे टी की 20 है और एन की यहाँ पे 14 है। अब आप यहाँ पे देखोगे 15 और 16, इसका सम कितना आया, 31 आया। इसका सम देखोगे 4 और 1 5। अब 5 आ रहा है, या तो आप सम ये देख लो कि 26 के बाद, क्योंकि टोटल 26 लेटर होते हैं, या आप 26 के अंदर इनका पोजीशन ले लो, ठीक है, इनका सम ले लो। जैसे आप देखो इसका 31 सम आया, अब हमें पता है कि 26 होते हैं तो एक्स्ट्रा कितना आ रहा है, 4 आ रहा है। आप या तो यहाँ 26 माइनस कर दो या बाद वाले में 26 जोड़ लो, ठीक है। आपको जो भी इनका सम लेना है वो 26 के अंदर ही लेना है, ये बात मैं यहाँ पे आपको समझाना चाह रहा हूँ। जैसे आपने देखा 4 1 5 आया, पहले हम इसे सम कर लेते हैं, 25 और 9 कितना आया, 34 आया, और 14 और 20 कितना आया, 34 आया, और ये आपका 34 आया। अब आपने देखा जो ये शुरुआत में है इसका सम 31 है, 5 है। अब या तो सभी को 26 के रिस्पेक्ट में लिख लो या 26 से माइनस कर लो। जैसे मैंने देखा मैं इस 5 को 26 के रिस्पेक्ट में लिख लेता हूँ, यानी कि 5 और ऐड कर लेता हूँ, तो कितना आ जाएगा, 31 आ जाएगा, ठीक है। या सभी में से 26 26 आप घटा लो, ठीक है, ये आपको समझ में आया। तो आप ये कहोगे इन सभी का जो सम है वो आपका कितना आ रहा है, ठीक है। शुरुआत में जो दो हैं उनका सम तो आपका इकतीस इकतीस आ रहा है और जो बाद में है उनका 34 आ रहा है। यही सम आपको यहाँ भी मिलेगा, यही सम आपको यहाँ भी मिलेगा। हम इसे कर लेते हैं, ये आपका यहाँ पे लिखा हुआ है C M M O Z। Question में टाइम ज़रूर लग रहा है आपको समझाने के लिए, लेकिन एक बार आपकी समझ में आ जाएगा तो आपको बहुत फ़ायदा होगा। आप देखोगे 2 18 21 19 8, ठीक है, और यहाँ पे 3 13 और ये आपका 13 15 और 26। ये मैं इसलिए कह रहा हूँ कि आप देखोगे अब अगर आपने यहाँ पे सम किया तो 3 2 5 आया, आप कहोगे यहाँ तो 5 आया, यहाँ आपका 31 आ गया, कैसे सम बराबर आया? मैंने वही आपको बताया ना, क्योंकि 26 ऐड कर लो इसमें, या आप ये करो कि जो बाद में जिसका सम 26 से ज़्यादा आ रहा है उसमें से 26 घटा लो, वो होगा। आपने देखा ये 5 आया तो 3 2 5, इसमें 26 से ऐड कर लोगे तो 31 इसका भी आ जाएगा। यहाँ आप देखोगे 18 और 13, इसका तो 31 ही आ रहा है। आप देखोगे ये आपका 34 आया, यहाँ भी आपका चौंतीस आया सम, और यहाँ भी छब्बीस और आठ चौंतीस आया। अब सेम आप ऑप्शन को कर लो, यहाँ आप करोगे जो आपका ये हाउस है इसे हम कर लेते हैं यहाँ पे। अब आप देखोगे ये है H O U S C. अब हमें पता है पहला सम हमें इकतीस चाहिए, या तो इकतीस चाहिए या पाँच चाहिए। तो आप देखोगे यहाँ पे कितना है, आठ है, आठ है। अब यहाँ पे इकतीस चाहिए तो मुझे कितना ऐड यहाँ पे करना होगा, आप देखोगे इकतीस चाहिए तो इकतीस में से आठ माइनस कर लो, तो आप यहाँ पे कहोगे तेईस आपको ऐड करना होगा। तो यहाँ पे तेईस जिसकी पोजीशन है वो आएगा, क्योंकि तेईस प्लस आठ इकतीस होता है, तो इसका मतलब यहाँ पे डब्लू आएगा। अब इसकी पोजीशन पंद्रह है, इसमें भी मुझे इकतीस चाहिए तो ऐड क्या करना होगा, सोलह ऐड करना होगा, और सोलह पोजीशन में कौन होता है, पी होता है, तो डब्लू पी आ गया। अब यहाँ पे मुझे चौंतीस चाहिए, देखो यहाँ पे चौंतीस चाहिए तो ये आपका इक्कीस हो गया, उन्नीस पाँच, चौंतीस चाहिए तो इक्कीस में चौंतीस चाहिए तो कितना ऐड करना पड़ेगा, आप कहोगे नौ और चार तेरह ऐड करना पड़ेगा। और तेरहवीं पोजीशन में आपका क्या होता है, तेरहवीं पोजीशन में एम होता है। ऐसे ही आप यहाँ पर भी देखोगे उन्नीस है, मुझे चौंतीस चाहिए, कितना ऐड करना पड़ेगा, पंद्रह ऐड करना पड़ेगा, और पंद्रहवीं पोजीशन में आपका क्या होता है, ओ होता है। अब यहाँ पे देखो पाँच है, पाँच है, मुझे कितना चाहिए, कितना चाहिए यहाँ पे चौंतीस चाहिए, तो चौंतीस ऐड करने के लिए मुझे क्या ऐड करना पड़ेगा, आप बताओ। चौंतीस ऐड करने के लिए मुझे क्या ऐड करना पड़ेगा, या तो आप यहाँ पे कहोगे चौंतीस ऐड करने के लिए पाँच है, या तो मैं इसमें कितना ऐड करूँ, आप देखोगे उनतीस ऐड करूँ। क्या उनतीस ऐड कर सकता हूँ, उनतीस पे तो कोई होता ही नहीं है आपका लेटर, तो इसलिए उनतीस ऐड ना करके उसमें से छब्बीस माइनस कर दो, यानी कि कितना ऐड करोगे, तीन ऐड करोगे। तो यहाँ पे आप तीन ऐड करोगे, तीसरी पोजीशन में आपका कितना होता है, सी होता है, और पाँच तीन आठ होगा, और छब्बीस ऐड कर दोगे तो चौंतीस ही आ जाएगा। तो आप देखो इसका आंसर आपका क्या आएगा, सेकंड ऑप्शन आएगा। ये सेकंड वाला आपको समझ में आया होगा, और मैंने एक बात आपको जो समझाई छब्बीस, ट्वेंटी सिक्स के रिस्पेक्ट में जो बात समझाई वो भी आपको समझ में आई होगी। नहीं तो आप ऐसा भी कर सकते हो, सभी में से छब्बीस घटाओगे तो आपका तब भी आ जाए। जैसे इकतीस में से छब्बीस घटाया तो आप बोलोगे कि यहाँ पे कितना आ जाएगा, पाँच आएगा, और इसका भी पाँच तो ऑलरेडी आया हुआ है। यहाँ पे चौंतीस में से छब्बीस घटाओगे तो आप कहोगे आठ, यहाँ आठ, ये सम आना चाहिए। लेकिन इतना करने की ज़रूरत नहीं है, आपको जो बात मैं समझाना चाह रहा हूँ वो समझ में आ गई होगी। मैंने दोनों तरीके से आपको समझाया, बस इस पैटर्न को ध्यान में रखना, इसमें टाइम ज़रूर लगा है लेकिन आपके लिए फ़ायदेमंद वाली बात है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखो, नेक्स्ट है नंबर सीरीज का। नंबर सीरीज का क्वेश्चन है, आप देखोगे तेरह, चौदह, माइनस दो, सेवेंटी नाइन और माइनस वन सेवेंटी सेवन। सभी खुद से ज़रूर ट्राई करना। मैं बार-बार ये इसलिए कहता हूँ क्योंकि ये आपको ही फ़ायदा पहुँचाएगा। आप अगर खुद से अगर सीधे-सीधे वीडियो देखते रहोगे तो आपको उतना फ़ायदा नहीं होगा। अगर दो मिनट भी, एक मिनट भी अपना दिमाग चलाओगे तो उससे ज़्यादा फ़ायदा होगा आपको। तो यहाँ पे आप देखो क्या पैटर्न है, इसमें गैप हम देखेंगे, ठीक है। हमें नेक्स्ट नंबर चाहिए तो हमें यहाँ पे गैप देखना होगा। तो अगर यहाँ पे आप गैप देखते हो तो आपको पहले वाले में गैप मिलेगा प्लस वन का, यहाँ पे आपको मिलेगा प्लस वन का गैप। नेक्स्ट में देखो माइनस दो चाहिए तो यहाँ पे कितना होना चाहिए, माइनस सोलह का गैप होगा, तभी तो माइनस सोलह और ये चौदह, तभी तो माइनस का दो आएगा, क्योंकि बड़ी संख्या यहाँ पे माइनस चाहिए तो ये माइनस सोलह करना होगा। नेक्स्ट में जो गैप मिलेगा, अब जैसे ही माइनस सोलह है ना, आपको समझ में आने लग जाएगा क्या पैटर्न है। अब माइनस टू से सेवेंटी नाइन चाहिए तो आपको कितना ऐड करना होगा, प्लस एट्टी वन ऐड करना होगा। नेक्स्ट में आप देखो खुद ही समझ में आ गया, देखो एक सोलह इक्यासी। नेक्स्ट में आप देखोगे वन सेवेंटी सेवन चाहिए तो यानी कि माइनस तो करना है, क्योंकि पैटर्न क्या चल रहा है, एक बार प्लस माइनस प्लस माइनस, और माइनस कितना करना होगा, दो सौ छप्पन माइनस करना होगा, तब आपको वन सेवेंटी सेवन मिलेगा। अब देखो ये क्या है, ये आपका एक का स्क्वायर है, ये आपका चार का स्क्वायर है, और ये आपका नौ का स्क्वायर है, और आगे जो आएगा आपका सोलह का स्क्वायर, ठीक है, ये सोलह का स्क्वायर है। अब ये कैसे बढ़ रहा है आप देखोगे, यहाँ पे प्लस तीन किया हुआ है, यहाँ पे प्लस पाँच किया हुआ है, और यहाँ जो किया हुआ है प्लस सात किया हुआ है, तो अगला कितना होगा, प्लस नौ होगा। तो यानी कि यहाँ पे अगर आप प्लस नौ करते हो तो सोलह प्लस नौ पच्चीस का स्क्वायर होना चाहिए। पच्चीस का स्क्वायर कितना होगा, छः सौ पच्चीस होगा, और यहाँ पे प्लस का होगा, ठीक है। आप देखोगे एक बार operation plus minus plus minus plus चल रहा है, तो 625 यहाँ पे आप ऐड करोगे तो आपको 15 में से 7 करोगे 8 मिलेगा, यानी कि आपका ये तो 8 आ जाएगा, और 625 में से फिर आपको यहाँ पे 7, तो ये आपका 4 आएगा, और 5 में से एक चार, चार सौ अड़तालीस इसका राइट आंसर आ जाएगा, जो कि ऑप्शन कौन सा है आपका, फोर्थ ऑप्शन है। समझ में आया, ठीक है, चार सौ अड़तालीस है। तो ये पैटर्न भी आपको समझ में आएगा। पैटर्न कैसे है मैंने आपको यहाँ पे समझा दिया, प्लस माइनस प्लस माइनस है, एक का स्क्वायर, चार का स्क्वायर, नौ का स्क्वायर, और उनके बीच में आप देख सकते हो यहाँ पे ऑड नंबर का गैप है। ऐसे ही कभी इवन नंबर का गैप हो सकता है, कभी आपका और हार्ड क्वेश्चन बनाएगा तो स्क्वायर की जगह क्यूब दे देगा। बात समझ में आ गई, तो ये भी आपको ध्यान में रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखो, नेक्स्ट है आपका फिगर सीरीज का। इसे कैसे करेंगे, इसे भी मैंने आपको समझाया। कोई भी आप एक जो भी यहाँ पे दो तीन तरीके मैंने आपको समझाए हैं, आप यहाँ पे देख सकते हो कि कोई भी एक जो यहाँ पे लेटर है या कोई भी एलिमेंट है उसकी पोजीशन देखो कैसे चेंज हो रही है। अगर मैं यहाँ पे देखता हूँ कि मैं पहले से जब दूसरे में जा रहा हूँ, मैं देखता हूँ कि ये बी कहाँ से आ रहा है, ये बी कहाँ से आ रहा है, कैसे उठ के आ रहा है। मैंने कहा जब मैं यहाँ से गया, देखो मैंने ये एक पहला बॉक्स है, ठीक है, ये आपका दूसरा बॉक्स है। मैंने कहा ये बी कहाँ से आया, पहले से दूसरे में। आपने कहा ये जो बी है ये इस कॉर्नर में था, यहाँ पे मिडिल में, ये उठ के बीच में चले गया, ठीक है, यहाँ पे था, ठीक है। एक ही मैं बताता हूँ, अगर जो भी एलिमेंट आपका यहाँ पे था, ये बी यहाँ पे था, तो ये नेक्स्ट में यहाँ चले गया।
ये दिखा। फिर उसके बाद यहाँ पे देखो ये ट्राइंगल कहाँ से आया, अगले में ट्राइंगल, ठीक है, ये ट्राइंगल कहाँ से आया ये मैं देखना चाह रहा हूँ। अब ये ट्राइंगल मैं अगर देखूँ कहाँ से आया, ये भी यहाँ से उठ के यहाँ पे गया। आप देखोगे ट्राइंगल पहले यहाँ था, दूसरे वाले में, तीसरे में यहाँ से आगे खिसक गया, यानी कि जो भी यहाँ पे है वो नेक्स्ट वाले में बीच में आ जा रहा है। ये सिंपल सी बात है। और यहाँ भी आप देखोगे टी यहाँ चले गया, तो इसका मतलब बीच में क्या होना चाहिए, बी होना चाहिए। ये बी उठ के यहाँ जाएगा, ठीक है, बीच में जाएगा तो बी होना चाहिए। इतना तो आप सभी को समझ में आ रहा है कि बीच में क्या होगा, बी होगा। तो आपका देखो कोई ऑप्शन एलिमिनेट हो रहा है, ये ऑप्शन एलिमिनेट, ये ऑप्शन एलिमिनेट, दो ऑप्शन एलिमिनेट हो गए। अब इसके बाद आप देखो दूसरा एलिमेंट, अब दूसरा एलिमेंट कौन सा देखोगे, कॉमन एलिमेंट मत देखना। जैसे मैं अगर देखता हूँ कि ये टी कहाँ से आया देखता हूँ तो मुझे आंसर नहीं मिलेगा। क्यों नहीं मिलेगा? क्योंकि दोनों ऑप्शन में टी सेम प्लेस पे है। तो मुझे ऐसा एलिमेंट देखना है जो बिल्कुल अलग है, ठीक है, दोनों में अलग है। जैसे मैं इस एलिमेंट को देख सकता हूँ इस कॉर्नर में, राइट जो आपका ये टॉप कॉर्नर है इस पे मैं देख सकता हूँ कि ये एलिमेंट कहाँ से आ रहा है। अब मैं इसे रफ कर लेता हूँ। ये तो पहली बात तो आपको समझ में आ गई होगी कि एक एलिमेंट कैसे आया। फिर ऐसे आप कंप्लीट पैटर्न भी सारे एलिमेंट में देख सकते हो, लेकिन उसमें आपका टाइम लग जाएगा। वो मैंने फिगर सीरीज के आपको काफ़ी सारी वीडियो दी हैं, उससे आप कर सकते हो। अब देखो मैं ये देखता हूँ कि टू कहाँ से आया। मैंने कहा ये जो टू है वो यहाँ से आ रहा है, ठीक है, मतलब इसे सीधे दिखा देता हूँ मैं यहाँ पे। ये जो टू है ये आपका इस कॉर्नर से नेक्स्ट में यहाँ आ रहा है। उसके बाद ये ओ कहाँ से आया, अब ये ओ इस कॉर्नर से नहीं आ रहा है, ये ध्यान में रखना। अब ओ कहाँ से आ रहा है, इस कॉर्नर से आ रहा है। तो एक बार तो यहाँ से आया और दूसरी बार इस कॉर्नर से गया। फिर नेक्स्ट में आप देखोगे ये जो आपका शेप है यहाँ पे स्क्वायर का, ये यहाँ से गया, रेड से दिखा रहा हूँ। तो इसका मतलब अब यहाँ पे जो एलिमेंट जाएगा वो इस कॉर्नर से जाएगा, जैसे ये वाला दो, यहाँ पे दो होना चाहिए। तो आप देखो ये ऑप्शन है, ये राइट हो जाएगा। समझ में आया होगा। फिर आप यहाँ पे सारे एलिमेंट को भी देख सकते हो कैसे घूम रहा है, ऑल्टरनेट यहाँ पे आप पैटर्न कह सकते हो। ये बात आपको समझ में आई होगी कैसे यहाँ पे एलिमेंट, कोई भी एलिमेंट आप देख सकते हो कैसे मूव कर रहे हैं, उनकी पोजीशन को आप देखो तो आपको समझ में आ जाएगा ये वाला पैटर्न। तो इसका राइट आंसर आपका सेकेंड ऑप्शन है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट है आपके सामने, ठीक है, अच्छे क्वेश्चन हैं इसलिए टाइम भी लग रहा है, थोड़ा सा समझाना भी है तो उसमें ज़्यादा टाइम लग जाता है। तो आप देखोगे ये क्वेश्चन है आपका 134, 129, 122, क्वेश्चन मार्क 102, 89। ठीक है, नंबर ऐसे घटते हुए क्रम में ही है, तो गैप आप देख लो। यहाँ पे आप गैप देखोगे तो आपको मिलेगा पाँच का गैप, माइनस पाँच कर रहे हैं। यहाँ आप देखोगे माइनस सात कर रहे हैं, तो ये कहीं ना कहीं आपको समझ में आ रहा होगा, ऑड नंबर हो सकते हैं यहाँ पे, ठीक है, ऑड नंबर भी हो सकते हैं और आपका यहाँ पे प्राइम नंबर भी हो सकते हैं। पहले हम ऑड नंबर देख लेते हैं। अगर मैं यहाँ से माइनस नाइन करता हूँ, ठीक है, माइनस सेवन के बाद माइनस नाइन करूँगा तो मुझे कितना मिलेगा, वन वन थ्री मिलेगा। ऑप्शन में भी है, ये इसका राइट आंसर हो सकता है। आगे भी आप इसे कर लो, माइनस इलेवन करोगे तो ये मिल जाएगा और यहाँ पे माइनस थर्टीन करोगे तो एट्टी नाइन मिल जाएगा। तो ये आसान सा क्वेश्चन है, ठीक है, समझ में आ गया होगा। ये आपका ऑड नंबर का गैप है यहाँ पे, तो इसका right answer second option. Next question देखो, नेक्स्ट है यहाँ पे आपका डायरेक्शन का क्वेश्चन है। यहाँ पे दिया गया है आंटी ग्लोरिया जो हैं वो अपने घर से बाहर निकली और पूर्व की ओर पैंसठ मीटर चली, ठीक है। वो आपका यहाँ पे ईस्ट की ओर 65 चलती हैं, तो 65 चला लो आप। ये देखो ये आंटी ग्लोरिया है, ये यहाँ से 65 ईस्ट की ओर चलती हैं। 65 इसे थोड़ा नीचे बना लेता हूँ ताकि थोड़ा सा हमें गैप मिल जाए। ये आपका 65 चली। उसके बाद यहाँ पे लिखा है सी टू का left turn and walk 28 metre again. Left turn लिया तो लेफ्ट टर्न आप खुद चलना स्टार्ट करो, तो लेफ्ट टर्न आपका यहाँ हो जाएगा और कितना चली, 28 मीटर चली। आगे लिखा हुआ है अगेन सी टू का left turn and walked 110 metre, यानी कि 110 मीटर वो फिर चलिए लेफ्ट टर्न लिया, तो लेफ्ट टर्न लोगे तो आपका ये पहुंच जाएगा। अब देखो 65 तो यहाँ तक तो चला ही, लेकिन वो 110 चली है तो यानी कि और आगे जाएगी, तो ये 110 मीटर चलेगी। तो यहाँ पर तक आपका 65 है। और आगे आपका लिखा हुआ है how far shortest distance आपको बतानी है, in which direction is the library from aunt Gloria house. अब आंट ग्लोरिया का हाउस ये है और शॉर्टेस्ट डिस्टेंस क्या होगी, ये आपकी होगी शॉर्टेस्ट डिस्टेंस, और किस एरिया में है तो आप यहाँ पे बता सकते हो, ठीक है। ये आप देखोगे ये ईस्ट हो गया, ये वेस्ट हो गया, नॉर्थ साउथ, तो आप यहाँ पे साफ साफ कह सकते हो ये नॉर्थ है, ये वेस्ट है। तो ये डायरेक्शन कौन सी है, नॉर्थ वेस्ट में है। तो आप ऑप्शन देखोगे तो नॉर्थ वेस्ट के दो ऑप्शन है, या तो ये हो सकता है या आपका आंसर ये हो सकता है, तो ये दो तो आपके आंसर नहीं होंगे। आगे आप देखोगे ये डिस्टेंस आपकी जो होगी ये आपकी 28 हो जाएगी, ये वाली डिस्टेंस, क्योंकि ये सेम है। 110 में से 65 आप यहाँ पे माइनस करोगे तो आपको कितना मिलेगा, 35 10 45, तो ये 45 मिल गया। और आपको पता है कि ये डिस्टेंस कैसे निकालते हैं, ये लंब का स्क्वायर आधार का स्क्वायर इक्वल टू कर्ण का स्क्वायर होता है, यानी कि 28 का स्क्वायर प्लस 45 का स्क्वायर इक्वल टू ये एक्स मान लो, ये एक्स स्क्वायर होनी चाहिए। अब 28 45 53, ये आपका यहाँ पे क्या होता है, ट्रिपलेट होता है, ये भी आप याद कर सकते हो। तो इसका आंसर आपका क्या आ जाएगा, फोर्थ ऑप्शन आएगा तिरपन मीटर, ठीक है। तो ये आपको यहाँ पे ध्यान में रखना है, नहीं तो आप यहाँ से निकाल लेना एक्स की वैल्यू, ये तो आपको आता ही है, आप सभी मैथ वाले हैं। तो इसका राइट आंसर आपका क्या है, फोर्थ ऑप्शन यहाँ पे करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट है फिर से नंबर सीरीज का ही क्वेश्चन है, इसे देख लेते हैं। यहाँ पे क्या है, 239 गैप यहीं पे देख लेते हैं, जगह है यहाँ पे। तो आप देखोगे यहाँ पे जो गैप है 14 में से 9 5, पैंतीस का यहाँ पे आपको गैप नज़र आ रहा है, पैंतीस का गैप है। आगे आप देखोगे छब्बीस और नौ, ये भी पैंतीस का है। ये तो आसान क्वेश्चन है, सभी में पैंतीस का ही गैप नज़र आ रहा है। सॉरी नहीं, सभी में पैंतीस का नहीं है। यहाँ आपका चौवन में से नौ पैंतालीस का, यहाँ फोर्टी फाइव का है। आगे आप देखोगे नाइन्टी नाइन में से नौ में से चार पाँच, यहाँ भी पैंतालीस का है, यानी कि दो में पैंतीस का, दो में पैंतालीस का, इस तरीके से होगा। तो आगे आप देखोगे यहाँ पे जो गैप है वो आपका नौ में से चार पाँच, नौ में से सॉरी चौदह में से नौ पाँच और पंद्रह में से नौ पाँच, यहाँ पचपन का है तो आगे भी पचपन का होगा, सिंपल है, ठीक है। दो बार पैंतीस का, दो बार पैंतालीस, दो बार पचपन, पाँच चार नौ, पाँच पाँच दस की जीरो, चार एक पाँच, पाँच सौ नौ इसका राइट आंसर हो जाएगा, जो कि आपका ऑप्शन फोर्थ ऑप्शन है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। A paper is folded and cut as shown, how will appear it when unfolded. जब इसे अनफोल्ड किया जाएगा तो कैसा दिखेगा। सबसे पहली बात है कि ये इस तरीके से फोल्ड होगा तो यहाँ पे आपको ऐसे दिखना चाहिए, यानी कि ये आपको दिखना चाहिए, ये आपको दिखना चाहिए। तो पहले ऑप्शन में नहीं है, ये आंसर नहीं होगा। दूसरा ऑप्शन में नहीं है, ये भी आंसर नहीं होगा, ठीक है। इस तरीके से आपको दिखेगा। बाकी आप देखोगे जब ये यहाँ जाएगा, ये ऐसे है तो ये आपका यहाँ पर ट्रायंगल बनेगा। तो यहाँ आपका ट्रायंगल है लेकिन यहाँ आपका ट्रायंगल नहीं है, तो ये भी ऑप्शन नहीं है, आसान सा है, तो ये इसका राइट आंसर होगा। सभी को समझ में आ रहा होगा कैसे करना है, ठीक है। यहाँ भी आपका इस तरीके से ये बन जाएगा, ठीक है। बाकी आपके यहाँ पे कॉर्नर में ये भी आ जाएंगे, सर्किल भी आ जाएंगे, तो आपका आंसर सेकेंड ऑप्शन होगा। ऑप्शन आपको ऐसे ही एलिमिनेट करने हैं। नेक्स्ट है आपका नंबर एनालॉजी का, सात से चालीस है, यहाँ पे बताना है उनचालीस से पंद्रह बारह है। अब आप यहाँ पे देखोगे सात से चालीस है तो पहला तो हम स्क्वायर से ही जाने की कोशिश करते हैं। जैसे अगर मुझे सात से चालीस जाना है पहले नंबर से, तो मैं ये कहूँगा स्क्वायर करके सात का स्क्वायर करता हूँ तो कितना आएगा, उनपचास आएगा। उनपचास में से नौ माइनस कर देता हूँ तो क्या आएगा, चालीस आएगा। अभी नौ फिक्स नंबर यहाँ पे हो सकता है। इसी तरीके से मैं आगे करूँगा, आप देखोगे छब यहाँ पे छब्बीस का स्क्वायर हो जाएगा। वैसे ये आइडिया आ रहा है क्योंकि छब्बीस छः सौ छिहत्तर होता है, उसमें से नौ माइनस करोगे तो छः सौ सड़सठ आएगा। इसे भी आप करके देख सकते हो, यहाँ पे एक्स मान के भी आप कर सकते हो, लेकिन आपको आइडिया हो जाना चाहिए, स्क्वायर याद होनी चाहिए। छब्बीस का स्क्वायर आप करते हो तो आपको पता है छः सौ छिहत्तर होता है, इसमें से नौ माइनस करूँगा तो सिक्स सिक्स सेवन आ जाएगा, यानी कि इसका राइट आंसर छब्बीस आ जाएगा। बाकी आप उनचालीस का भी कर सकते हो, उनचालीस का स्क्वायर करोगे तो आपको कितना मिलेगा, ग्यारह इक्कीस एक, और ये आपका पच्चीस से पच्चीस से आपका कितना है, पाँच नौ पाँच चौदह, चौदह एक पंद्रह, पंद्रह सौ इक्कीस आ जाएगा। इसमें से आप नौ माइनस करोगे तो आपको कितना मिलेगा, पंद्रह बारह मिल जाएगा। तो इसका राइट आंसर आपका क्या है, फोर्थ ऑप्शन है। आसान क्वेश्चन है और पैटर्न आपको यहाँ पे समझ में आया होगा कैसे हमने किया। अब देखो जैसे मैंने स्क्वायर से सोचा, हो सकता है ऐसा भी हो सकता था कि अगर ये नहीं होता तो फिर मैं कहता कि चालीस तक मैं कैसे जाऊँ, सात पंचे पैंतीस प्लस पाँच चालीस होता, या सच्छक बयालीस माइनस दो चालीस होता, तो इस तरीके से पैटर्न मैं देखता। नेक्स्ट क्वेश्चन देखो, नेक्स्ट है पाँच चार चार सौ पाँच है, सात तीन पाँच सौ है। अब आपको पता है कि चार सौ पाँच पे हमें जाना है तो कहीं ना कहीं बड़ा नंबर है, तो कहीं ना कहीं या तो स्क्वायर क्यूब या मल्टीप्लाई करके ही हम जाएंगे। अब मल्टीप्लाई करके हम कैसे जाएंगे, एक तो मैं ये देख सकता हूँ कि अगर मैं पाँच प्लस चार को ऐड करता हूँ नौ होता है, नौ पंचे पैंतालीस, ठीक है, पैंतालीस नंबर चार सौ पाँच होता है, इस तरीके से जा सकता हूँ। या मैं पाँच चक्को बीस करूँगा, ये भी मैं बोल सकता हूँ कि पाँच चक्को बीस करता हूँ, बीस का स्क्वायर करता हूँ तो चार सौ आता है, इसमें मैं पाँच ऐड कर देता हूँ तो चार सौ पाँच आता है, ये भी मैं बोल सकता हूँ, ठीक है। अब ये पाँच या तो फिक्स नंबर होगा या ये पहला वाला नंबर होगा। इसी तरीके से मैं यहाँ पे करता हूँ सात या इक्कीस, अब इक्कीस का स्क्वायर करूँगा तो चार सौ इकचालीस आएगा। अब चार सौ इकचालीस में पाँच जोड़ूंगा तो पाँच सौ नहीं आएगा, और पहला नंबर सात भी जोड़ता हूँ तो तब भी मुझे यहाँ पे क्या नहीं मिल रहा है, पाँच सौ नहीं मिल रहा है। तो इसका मतलब ये नहीं होगा, यहाँ पे इस तरीके से नहीं जा सकता मैं, ठीक है। या सात का स्क्वायर मैं यहाँ पे करता हूँ तो तब भी नहीं पहुँच सकता, तो ये पैटर्न तो यहाँ पे है नहीं, इस तरीके से नहीं है। तो फिर दूसरा सोचूंगा, इन दो नंबरों से ही सोचूंगा, ऐड करके मैं देख लेता हूँ, ठीक है। मल्टीप्लाई ऐड करूँगा तो आप देखोगे यहाँ पे अगर मैं पाँच प्लस चार को ऐड करता हूँ तो नौ आता है, ठीक है। अब नौ आता है, अब नौ को किससे मल्टीप्लाई करूँ मुझे चार सौ पाँच मिल जाए, पैंतालीस से करूँगा, पैंतालीस से मल्टीप्लाई करूँगा, नौ पंचे पैंतालीस, पाँच चार पाँच, नौ चौको छत्तीस, छत्तीस और चार चालीस, चार सौ पाँच मिल गया, ठीक है। अब मेरा पैटर्न क्या बन गया, ये मैंने पैंतालीस से मल्टीप्लाई किया। इसी तरीके से सात प्लस तीन को ऐड करता हूँ, दस आया। अब अगर इसे मैं पैंतालीस से मल्टीप्लाई करूँगा मुझे क्या पाँच सौ मिलेगा, नहीं मिलेगा। तो मुझे किससे मल्टीप्लाई करने में पाँच सौ मिलेगा, पचास से मल्टीप्लाई करने में पाँच सौ मिलेगा। तो अब पैटर्न क्या है, अब देखो नौ को पैंतालीस से क्यों किया, नौ को पाँच से मल्टीप्लाई किया पैंतालीस आया। इसी तरीके से दस को पाँच से मल्टीप्लाई किया पचास आया। अब यहाँ पे ऑप्शन हम देख लेंगे, चार प्लस एक करेंगे तो पाँच आएगा, पहला ऑप्शन ट्राई करेंगे, चार प्लस एक पाँच, और मल्टीप्लाई किससे करना है, इसको पाँच से मल्टीप्लाई करके उससे मल्टीप्लाई करना है, तो पाँच पच्चे पच्चीस और पच्चीस पंचे एक सौ पच्चीस, तो पहला ही ऑप्शन आ गया, तो ये इसका राइट आंसर हो गया। समझ में आया क्या पैटर्न है? पैटर्न ये है, पहले दोनों को हमने ऐड किया, नौ पाँच प्लस चार नौ आया, ठीक है। फिर नौ को हमने पैंतालीस से मल्टीप्लाई किया, चार सौ पाँच आया। कभी-कभी हो सकता है कि सभी को हम पैंतालीस से मल्टीप्लाई करें, वो फिक्स नंबर हो सकता है। अगर फिक्स नंबर नहीं हुआ तो फिर हमने देखना है कि पैंतालीस से ही क्यों कर रहे हैं। पैटर्न हमने देखा कि इसी को ऐड करके पाँच से मल्टीप्लाई करके हमने मल्टीप्लाई किया, नौ पंचे पैंतालीस, दस पंचे पचास, पाँच पच्चे पच्चीस। तो इसका राइट आंसर आपका क्या आ जाएगा, पहला ऑप्शन यहाँ पे राइट आंसर आ जाएगा। पैटर्न अगर जनरल पैटर्न बनाना चाहोगे तो इसे ए मान लो, इसे बी मान लो, ये सी मान लो, तो आप कहोगे ए प्लस बी किया और फिर इसको मल्टीप्लाई किया किससे, फाइव ए प्लस बी से, ठीक है, यही हमने किया है, ए प्लस बी से हमने मल्टीप्लाई कर दिया तो हमें क्या मिल गया, सी। अब देखोगे यहाँ पे आप चार प्लस एक करोगे पाँच आएगा, और यहाँ पे पाँच और चार प्लस एक करोगे तो ये आपका पाँच आ गया। तो आप कहोगे पाँच इंटू पाँच पच्चीस पच्चीस और ये एक सौ पच्चीस, ऐसे आप यहाँ पे इसे बोल सकते हो। आप सभी को ये बात समझ में आई होगी। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट है वर्ड एनालॉजी का है, कैट का पौ है, क्रो का आपको बताना है। बिल्ली का जो आपका पैर होता है, फुट होता है, उसे पंजा पौ बोलते हैं। ऐसे ही क्रो के पंजे को क्या बोलते हैं ये आपको पता होना चाहिए, पता होगा तभी आप इसे कर पाओगे, बाकी इसमें ऐसा कुछ लॉजिक वॉजिक है नहीं। तो आप देखोगे इसका राइट आंसर क्लॉ हो जाएगा। फोर्थ ऑप्शन हिंदी में होगा तो आपको समझ में आ जाएगा, ठीक है, तो इसका फोर्थ ऑप्शन यहाँ पे राइट है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखो, नेक्स्ट है आपका ब्लड रिलेशन का है, कोडेड ब्लड रिलेशन है। आपको बताना है how is J related to Z, J कैसे रिलेटेड है जेड से, तो इसे सॉल्व कर लो। देखो आप देखोगे हैज़, हैज़ का मतलब आप देखोगे डॉटर है, यानी कि जे जो है वो आपकी क्या होनी चाहिए, फीमेल होनी चाहिए, तो ये ऑप्शन तो आपका होगा नहीं, ठीक है। ऐसे आप देख सकते हो, बाकी इसे सॉल्व कर लो, आसान रहता है। हैज़, हैज़ का मतलब डॉटर है, यानी कि जे जो है डॉटर है किसकी, एल की। आगे है at the rate, at the rate का मतलब हस्बैंड है, यानी कि एल जो है हस्बैंड है वाई का, अगर ये मेल हो जाएगा तो ये आपका फीमेल हो जाएगा। एंड का मतलब क्या है, मदर है, ठीक है, एंड का मतलब मदर है। वाई जो है मदर है किसकी, के की मदर है, वाई जो है के की मदर होगी, यानी कि ये आपके सिबलिंग्स होंगे। और एट the rate का मतलब क्या है, हस्बैंड है, के जो है हस्बैंड है किसका, के जो हस्बैंड है जेड का, तो ये आपका हो गया के जो हस्बैंड है जेड का। तो आपसे बोला है then how is J related to Z, J कैसे रिलेटेड है जेड से, तो आप कहोगे जेड के हस्बैंड की सिस्टर है, ठीक है। आप देखोगे जेड है, जेड का हस्बैंड के है, इसकी ये सिस्टर है, ये आपको दिख रहा है, तो इसका आंसर हस्बैंड सिस्टर आ जाएगा। थर्ड ऑप्शन इसका यहाँ पे क्या होगा, राइट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट देखो टावर, अब यहाँ पर भी आप देखोगे टावर को हम देखते हैं T O W E R, tower को यहाँ पे लिखा हुआ है I N G Y L. अब पहले तो मैं यही देखूंगा टी से आई में जा सकता हूँ, बीस से आई मतलब करूँगा तो कितना माइनस आएगा, माइनस इलेवन। क्या सेम यहाँ पे करने पे आ जाएगा, उन्नीस से जे माइनस इलेवन करने पे आ रहा है, नहीं आ रहा है, तो इसका मतलब ये पैटर्न ये मुझे सीधे देख लेना है। फिर आप क्रॉस में देख सकते हो, क्रॉस में हो सकता है अपोजिट में देख सकते हो, और जो मैंने अभी आपको याद करने को बताया था कि इस पैटर्न को ध्यान में रखना है वो भी आप देख सकते हो। आप तुरंत देखोगे बीस, उन्नीस, तेईस, पाँच, अट्ठारह, या आप पहले वाले में देख लो, जैसे आप देखोगे बीस और नौ, आपने देखा कि इसकी बीस है उनतीस आ रहा है, यहाँ पे तो उनतीस आ रहा है, क्या यहाँ भी उनतीस आ रहा है? आप देखोगे एस और जे में, एस और जे में एस की पोजीशन 19, जे की कितनी होती है 10। देखो 19 प्लस 10 29, यहाँ भी 29 आ रहा है, ऐसे भी आप देख सकते हो तुरंत। अब यहाँ पे 14 है और यहाँ पे 7 है, यहाँ पे आपका वाई की पोजीशन 25 है और यहाँ पे आपका एल की पोजीशन 12 है। तो आप देखोगे ये आपका 29 आ गया और 19 और 14 आपका कितना आ जाएगा, एक आपका 20 और 13 यहाँ पे 33 आ गया। और यहाँ आप देखोगे 23 और 7 ये आपका 30 आया और 25 और 5 30 आया और यहाँ पे आप देखोगे 18 और 12 30 आ गया। तो आपने देखा 29 आ रहा है, इसका आपका 33 आ रहा है, बाकी सभी का 30 आ रहा है। ये पैटर्न आपको यहाँ पे देखने को मिल रहा है, ठीक है। सॉरी मैंने यहाँ पे पोजीशन गलत मिल ली, ये भी 29 ही आ रहा है शुरू वाला। ओ की पोजीशन मैंने यहाँ पे यहाँ पे ओ की पोजीशन मैंने गलत लिख ली थी, तो आप फिर से करता हूँ। T O W E R, tower को यहाँ पे लिखा हुआ है, अंडू भी नहीं हो पा रहा है, नहीं तो वापस से वही आ जाता, I N G Y L. आप देखोगे 20 15 होती है, मैंने 19 यहाँ पे लिख दी थी, और आपका 23 5 18 और 9, ये जल्दीबाजी आपको नहीं करनी है, ध्यान से करना है। 7 25 12। अब देखो इनकी पोजीशन का सम मैंने आपको बताया, आप तुरंत पहला दोनों में यहाँ भी पहले वाले को करके देख लो, यहाँ भी पहले वाले को करके देख लो, समझ में आ जाएगा। आप देखो 20 और 9 29 आया, 15 और 14 29 आया, 23 और 7 30 आया, 25 और 5 30 आया, 18 और 12 30 आया। अब आपने देखा पहले दो जो हैं लेटर उसमें 29 आ रहा है पोजीशन का सम, बाकी में 30 आ रहा है, ठीक है। तो मैं सीधे आप इसको करके देख लेना, मैं यहाँ पे ये कर लेता हूँ क्योंकि ऑलरेडी मैं इसे बता चुका हूँ, या आप अपोजिट करके ऐड करके भी देख सकते हैं, तब भी आपका आंसर वही आएगा। अब देखो इसकी पोजीशन आपकी 2 है, इसकी पोजीशन आपकी कितनी है, 2 है, मुझे 29 चाहिए। अब 29 चाहिए तो यहाँ पे क्या होना चाहिए, ठीक है। अब देखो 29 के लिए मुझे यहाँ पे कितना चाहिए, आप कहोगे 27 चाहिए। अब 27 तो पोजीशन पे आपका कोई होता ही नहीं है क्योंकि टोटल तो 26 है, इसलिए 26 से एक कम लिख लो यहाँ पे, यानी कि यहाँ पे एक होना चाहिए। एक होगा तो यहाँ पे क्या आएगा, ए आना चाहिए, तो आपका ए से शुरू होना चाहिए। तो आप देखो ये ऑप्शन ये ऑप्शन तो ख़त्म हो गए क्योंकि इनका सम कितना आएगा, दो प्लस एक तीन आएगा। लेकिन मैं सभी को 26 के रिस्पेक्ट में यानी कि 26 ऐड कर दूंगा यहाँ पे, 26 प्लस तीन उनतीस हो जाएगा। ये बात आपको समझ में आई होगी। अब यहाँ पे 18 है, मुझे 29 चाहिए तो कितना होना चाहिए 29 के लिए, 18 दो बीस और 9 दो ग्यारह, यानी कि 11 होना चाहिए। यहाँ पे 11 पोजीशन पे क्या होता है, आप बोलोगे के होता है, तो यहाँ पे के होना चाहिए। तो आप देखोगे के आपका इस ऑप्शन में, तो आपका राइट आंसर फोर्थ ऑप्शन हो जाएगा।
आगे आप देख सकते हो आई है नौ है, मुझे कितना चाहिए तीस, तो कितना होना चाहिए यहाँ पे इक्कीस होना चाहिए, और इक्कीसवीं पोजीशन पे क्या होता है यू होता है, तो यहाँ पे आपका यू आ जाएगा। इस तरीके से आप इसे आगे भी कर सकते हो। और आगे आप देखोगे एन चौदह है, मुझे तीस चाहिए तो यहाँ पे सोलह होना चाहिए, तो सोलहवीं पोजीशन पे आपका पी होता है, ये आपका यहाँ पे सात है, और मुझे कितना चाहिए तीस चाहिए, तीस चाहिए तो यहाँ पे कितना होना चाहिए तेईस होना चाहिए, तेईसवीं पोजीशन पे आपका क्या होता है डब्लू होता है, तो यहाँ पे डब्लू आ जाएगा, तो ए के यू पी डब्लू आ जाएगा, जो कि आपका फोर्थ ऑप्शन यहाँ पे राइट है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट है नंबर सीरीज का छः बीस बयालीस question mark one one zero one five six. Gap देख लेते हैं, अगर आप यहाँ पे गैप देखोगे तो आपको चौदह का गैप मिलेगा। नेक्स्ट गैप आप देखोगे बाईस का मिलेगा, यहाँ हम बता नहीं सकते हैं तो यहाँ गैप देख लेते हैं, तो यहाँ पे जो गैप मिलेगा आपको छियालीस का गैप मिलेगा, ठीक है। आगे फिर से गैप देख लो, चौदह और बाईस के बीच में छः दो आठ का गैप है। अब यहाँ पे आठ का है तो आगे हम मान लेते हैं कि सेम गैप हो तो आगे आपका आठ का गैप होगा, तो आप देखोगे आठ ऐड करोगे तो बाईस प्लस आठ तीस हो जाएगा, और तीस यहाँ पे चालीस तीस सत्तर बहत्तर हो जाएगा। आगे फिर से आठ का गैप होता तो यहाँ पे कितना होता अड़तीस, और अड़तीस और बहत्तर एक सौ दस आ रहा है, और फिर से आठ का गैप है, तो बहत्तर इसका आंसर आ जाएगा, जो कि सेकंड ऑप्शन है। अब जैसे यहाँ पे मैंने आठ आठ ऐड किया है, ये मैंने माना है, ठीक है, आठ आठ का ही हो, हो सकता है कि कभी आठ के बाद सोलह हो, फिर बत्तीस हो, फिर आपका आठ आठ ऐड करके चालीस हो सकता है। ऐसा भी हो सकता है कि यहाँ पे आठ का हो, क्योंकि यहाँ पे हमको समझ में तभी आएगा जब हम एक बार ये मान के चलेंगे और ऑप्शन देखते रहेंगे। आगे यहाँ पे आठ का है, फिर दस का भी हो सकता है, फिर बारह, फिर चौदह, इस तरीके से भी आपके गैप हो सकते हैं। ये मैं आपको बता रहा हूँ क्योंकि ऐसे काफ़ी क्वेश्चंस यहाँ पे पूछे गए हैं, तो ये आपको समझ में आया होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, लास्ट क्वेश्चन है, इस क्वेश्चन का आंसर आप कमेंट पे देंगे, ठीक है। क्या इससे आपको वोकेब, वोकेब भी आपकी ठीक हो जाएगी, यहाँ पे कैसे आपको करना है, और इसमें आपका टोटल अगर हिंदी में आता है तो आप आसानी से कर लोगे, अगर इंग्लिश में आप करना चाहते हो तो आपको यहाँ पे वोकेब पता होनी चाहिए। तो इसका आंसर आप सभी कमेंट में देंगे। मैंने यहाँ पे आपको जो भी क्वेश्चन कराए हैं इनके पैटर्न को आपको ध्यान में रखना है। सबसे इंपॉर्टेंट बात यह है कि अगर जो भी क्वेश्चन आपको ऐसा लगता है कि आप अच्छा क्वेश्चन है, ये पैटर्न आपका आगे भी पूछा जा सकता है, उसे आपको अपने माइंड में रखना है, क्योंकि ऐसा होता है एकदम से पैटर्न वहाँ पे ध्यान में नहीं आता। कई ऐसे क्वेश्चन होते हैं, जैसे अभी कोडिंग डिकोडिंग का हमने पैटर्न देखा, इस पैटर्न से पहले भी काफ़ी क्वेश्चन पूछे गए हैं, पहले भी मैंने आपको करवाया है। तो यहाँ पे जो ये क्लास चल रही है, इन क्लास में यही होगा कि जो भी आपके अच्छे क्वेश्चन आएंगे, जैसे जो नए एग्ज़ाम हैं उनके टॉप क्वेश्चंस हैं, कुछ टॉप क्वेश्चंस मिले और कहीं से भी जो भी अदर एग्ज़ाम होते हैं उससे अच्छे क्वेश्चंस मिलते हैं, तो वो मैं आपको यहाँ पे इसी तरीके से कराते जाऊँगा। और बाकी पेड वालों को भी मैंने बता दिया है कि ये वीडियो भी आपको देखनी है, ऐसा नहीं है कि यहाँ पे आप इसे ना देखें। कुछ वीडियो आपकी यहाँ आएंगी, कुछ वीडियो आपकी क्लास में ऑलरेडी जो आपका कंप्लीट चैप्टर है वो तो मैंने कराए हुए हैं, बाकी आपको वहाँ पर भी इस तरीके से लेटेस्ट मिलते रहेंगे, तो वो दोनों आपको देखना है। और यहाँ पे जो भी मिलेगा टॉप क्वेश्चंस मिलेंगे, जिससे आपको आइडिया क्या लगेगा कि आपके कैसे क्वेश्चन पूछ रहे हैं, कोई नया क्वेश्चन तो नहीं आया है, ये आपको फ़ायदा मिलेगा और आपका समय भी यहाँ पे बचेगा। तो इस वीडियो को यहीं पे समाप्त करते हैं, मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में।